हाई फ्रेंट्स तो सबको स्वागते एक दिव नए वीडियो में तो इस वीडियो में हम करने वाले हैं ट्राइंफ टाइगर 900 के बारे में एक रिव्यू तो अगर हम इसके हेडलाइट में देखे तो हमें यहाँ डियारल मिलता है और यहीं हमें मिडल में जो ट्राइंफ का लोगो है वो भी देखने मिलता है और इसका हेडलाइट जो है हमें LED है और उपर देखे तो हमें Tiger करके लिखा है और जो Fog Light है यह हमें Company से fitted आता है Rally Pro करके मॉडल में और इसके आगे के टायर में हमें Dual Disc मिलते हैं Brembo के और इसका यह सबसे High-end मॉडल है Rally Pro इसके और भी बेस मॉडल है GT और इसके ओपर हमें Rally करके भी मॉडल है और देखे यहां यह जो मॉडल का नाम लिखा है Rally Pro और यहां देखे तो हमें LED इंडिकेटर्स मिलता है और इसमें हमें Adjustable Windshield है और यहां Triumph करके लिखा है और यहां Tiger करके भी लिखा है और यह गाड़ी में हमें 888cc के एंजिन मिलता है जो कि 3 सिलिंडर है और हमें इसमें Maximum Power 95.2 PS है और Maximum Torque 87 Nm Torque है इसमें और हमें इसमें Slipper Clutch भी मिलता है और इसमें हमें Six Gears मिलते है और इसके जो Seats है वो हमें Ventilated मिलता है वो Only Rally Pro में हमें मिलता है Ventilated Seats लेकि यह heated करके लिखा है और यहां हम Top Box चाहिए तो लगा सकते है पीछे और यहां हमें handle heat करने का भी बटन है और हमें adjustable lever भी मिलता है जो clutch lever है और यहां हमें cruise control के controls, headlight controls, indicator और जो display control करने का है वो भी मिलता है और यह heated grips का heat करने का button और जो heated चीछ है वो हमें only Rally Pro में ही मिलता है और यहां tiger करके लिखा है और इसमें हमें 7 inch TFT display है इसमें speedometer और यहां जो गाड़ी start करने का switch है यहां और hazard light का भी switch है तो अभी हम इसका जो speedometer इसको start करते है देखे तो एक अच्छा speedometer है जिसमें कि हम start करते कि जो triumph पर logo दिखा रहा है देखे इसमें हमें ABS switchable है और यह speedometer का जो style है वो हम बदल सकते है देखे अभी जो brightness है देखे यह style हमें इसमें 4 style मिलता है और यह round per minute जो rpm है वो भी दिखाता है और इसमें हम चाहिए तो gopro भी हम connect कर सकते हैं चाहिए तो call भी receive कर सकते हैं एक किलोमेटर पर आवर सब कुछ दिखाता है यहां देखे और यह सब यहां से control होता है देखे लेफ्ट राइट सब कुछ यहां से होता है और इसका जो petrol tank है वो हमें 20 liters का है और इसका ground clearance हमें 181 mm है इसका ground clearance और इसका जो weight है वो 194 kg है और इसका wheelbase 1551 mm है और इसका जो पीछे का brake है वो भी हमें LED मिलता है और हमें पीछे भी disc है वो भी Brembo का है पीछे है और यह है इसका exhaust देखे और इसका जो price है on road हाइदरबाद वो 17 lakhs अप्रॉक्सिमेट है और यह गाड़ी का जो tire है वो tubeless है और इसका company जो कह रहा है mileage 23 km per liter है लेकिन मुझे लगता है कि इसका mileage कैसा भी 20 के नीचे ही मिलेगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो like, share, subscribe कीजिए subscribe कर रहे हैं बेल बटन भी क्लिक कीजिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में till then, goodbye कर दो कर दो कि भी दो